नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने बड़ी कसौदी का पौधा लेकर आया हूं। दोस्तों, यूं तो कसौंदी के तीन प्रकार होता है, तीन प्रजाति होते हैं। एक होता है बड़ी कसौंदी और एक होता है छोटी कसौंदी और एक होती है काली कसौंदी, जिनमें से मैं आप लोगों के सामने आज बड़ी कसौंदी लेकर आया हूं। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, जरूरत में यह काम आएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि का पौधा है। इस पौधे में पीले पीले फूल लगते हैं और लंबे लंबे फलियां, जो कि आपके सामने है। फूल और फली आप दोनों देख सकते हैं। जब यह फली कच्चा होता है तो हरा होता है और जब यह फली सूख जाता है तो काली हो जाती है। दोस्तों, यह बरसात के दिनों में अपने आप खाली पड़े जमीन में उगाता है। अक्सर आपको सड़क के किनारे देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों, यह बड़ी कसौदी का पौधा भारत के हर राज्य में आपको मिलेगा। यह पौधा किसी भी प्रकार से दुर्लभ नहीं है। तो आओ दोस्तों, इसके फायदे के बारे में जानें कि यह हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। तो दोस्तों, कसौंदी के ताजे ताजे पत्तों का रस निकालकर एक एक बूंद आंखों में डालने से आंखों का रोग ठीक होता है। आंखों के रोग में जैसे आंखों में लालिमा है या फिर आंखों में दर्द है, तो यह कसौंदी के पत्तों का रस आंखों की लालिमा और आंखों के दर्द को दूर करता है। इतना फायदेमंद है यह आंखों के लिए। तो आओ चलो दोस्तों, इस जड़ी बूटी के फायदे और जाने कि यह और किस किस बीमारी में उपयोगी है। दोस्तों, इस कसौंदी के पत्तों को रस निकालकर सरसों के तेल में पकाकर दो दो तीन तीन बूंद कान में डालने से कान का दर्द ठीक होता है और बहरापन भी दूर होता है। तो दोस्तों, इस कसौंदी को कास मर्द भी कहते हैं। इसके फली के सूख जाने के बाद उसे हाथ लगाकर जब फाड़ेंगे तो उसके अंदर गोल गोल बीज निकलता है। बीज का रंग कत्थई रंग होता है और इस पौधे का हर एक हिस्सा आयुर्वेदिक औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इस कास मर्द कसौंदी के चार पांच पत्तों को तोड़कर उसमें दो या तीन काली मिर्च मिलाकर पीसकर लेप बनाकर गंठमाला के ऊपर लेप करने से गंठमाला का घाव पचकने लगता है और दर्द सूजन भी आराम मिलता है। दोस्तों, इस कसौंदी के पत्तों का करीबन 10 से 15 एम एल तक रस निकालकर और उसमें दो चम्मच शहद मिलाकर सेवन करने से कफ ज्वार यानी कफ से होने वाला बुखार और श्वास रोग में फायदा पहुंचता है।
लेकिन दोस्तों, इस दवा के सेवन के बाद करीबन 20 से 25 मिनट तक पानी का सेवन न करे, पानी न पिए तो अच्छा है, बेहतर है। दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार इस कास मर्द कसौदी के पत्तों का साग बनाकर सेवन करने से, खाने से श्वास रोग में फ़ायदा होता है, जैसे दमा है, अस्थमा है, इन सब बीमारियों में बहुत ही फ़ायदेमंद है इसके पत्तों का साग। दोस्तों, यह कास मर्द कसौंदी हिचकी रोग में भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगर किसी को हिचकी बहुत ज़्यादा अधिक आने लगा तो इस कास मर्द के सूखे सूखे पत्तों को तोड़कर करीबन 10 ग्राम पत्ता ले लीजिए और 400 ग्राम पानी में आप उसे पकाइए। पकाते पकाते जब तीन हिस्सा जल जाए और सिर्फ़ एक हिस्सा बचे तो उस एक हिस्सा को आप चाय जैसे धीरे धीरे पीजिए तो हिचकी रोग दूर होगा, ठीक होगा। दोस्तों, इस कसौंदी के पत्तों का रस पेशाब संबंधित बीमारियों में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, इस कसौंदी की जड़ को क्वाथ बनाकर, क्वाथ माने काढ़ा बनाकर सेवन करने से पेशाब संबंधित बीमारी ठीक होता है। अब पेशाब संबंधित बीमारी कौन कौन से वो आप जान लीजिए, जैसे पेशाब रुक रुक कर होना, खुल कर न होना, या पेशाब करने में जलन होना, चिलकन होना, चुभन होना। तो दोस्तों, यह एक ऐसा जड़ी बूटी है जो शरीर के जहर को, विष को पेशाब द्वारा निकालकर बाहर फेंक देता है और शरीर को बिल्कुल नया बना देता है। तो दोस्तों, एक तरह से यह जड़ी बूटी विषनाशक है। कैसा भी विषैला प्रभाव हो शरीर में, या उसे कंट्रोल करता है, नष्ट करता है। यहाँ तक कि दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार यह सांप बिच्छू के जहर को भी नष्ट करता है और त्वचा रोग में भी यह काफी फायदेमंद साबित हुआ है। अगर किसी को दांत खाज खुजली हो या फिर एक्जिमा हो, अकवत हो, अपरस हो, किसी भी प्रकार का त्वचा रोग हो, तो इसके पत्तों को पीसकर उस जगह पर लेप करने से हर प्रकार का त्वचा रोग ठीक होता है, नष्ट होता है। इतना फायदेमंद है यह कसौंदी। दोस्तों, यह जड़ी बूटी एक ऐसा जड़ी बूटी है जो मिर्गी रोगियों के लिए भी काफी फायदेमंद है। अगर किसी को मिर्गी का दौरा पड़ता है तो इसके बीजों को भूनकर राख बना लीजिए। एक ग्राम राख को एक ग्राम अश्वगंधा और एक ग्राम ब्रह्मी का चूर्ण और एक ग्राम शंखपुष्पी का चूर्ण, इन सभी चूर्ण के बराबर शहद मिलाकर मिर्गी वाले रोगी को चटाने से दिन में तीन बार मिर्गी रोग शांत होता है, मिर्गी का दौरा नहीं पड़ता है। दोस्तों, इस काश मर्द कसौंदी के पत्तों का रस निकालकर अगर आप बालों की जड़ में रगड़ते हैं तो बालों में होने वाला जुआ और डेंड्रफ यानी रूसी नष्ट होता है।
और बालों में होने वाला खुजली भी दूर होता है। दोस्तों, इस कास मर्द कसौदी के हरे हरे पत्तों को रस निकालकर पीलिया रोगी को पिलाने से पीलिया रोग ठीक होता है। अब रस कितना पिलाना है और कब पिलाना है वो आप ध्यानपूर्वक सुन लीजिए। तो दोस्तों 10 एमएल से लेकर 15 एमएल तक इसका रस पिलाया जाता है और सुबह सुबह खाली पेट। और ऊपर से रात में रखे हुए तांबा के बर्तन का पानी पिला देना है एक गिलास। दोस्तों, इस कसौंदी के जड़ को सुखाकर चूरन बनाकर आप रख लीजिए और सुबह शाम दूध के साथ और शहद के साथ दो दो ग्राम सेवन करने से धातु पुष्ट होता है और मनी गाढ़ा होता है। यानी यह जड़ी बूटी जो है शीघ्र पतन रोगियों के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है, लेकिन इस्तेमाल करना है आपको इस जड़ी बूटी का जड़ जो ज़मीन के भीतर होता है, उसे निकालकर सुखाकर पाउडर बनाना है और दो ग्राम यूज़ करना है, खाना है। तो इस तरह से दोस्तों यह जड़ी बूटी कीटनाशक, विषनाशक, घाव को ठीक करने वाला कुष्ठ रोग में फ़ायदेमंद, चाहे गलित कुष्ठ रोग हो, चाहे सफ़ेद कुष्ठ रोग हो। तो दोस्तों इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, उन फायदों में से मैंने आपको कुछ ही फ़ायदे बताए। और हाँ दोस्तों, यहाँ तक कि अगर किसी स्त्री को डिलीवरी का समय हो तो उस समय इस कास मर्द कसौदी के पत्तों का रस निकालकर 10 से 15 एमएल पिलाने से डिलीवरी के समय अधिक दर्द नहीं होता, अधिक पीड़ा नहीं होता है। तो दोस्तों, इस तरह से यह जड़ी बूटी कसौंदी का पौधा हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। लेकिन हाँ दोस्तों, एक जानकारी आपको मैं और देना चाहता हूँ, वह जानकारी समझो एक तरह से नोटिस है, चेतावनी है। तो दोस्तों, मेरा कहना यह है कि हर एक इंसान का, हर एक आदमी के शरीर का तासीर अलग अलग होता है और बॉडी का वज़न भी अलग अलग होता है। दोस्तों, किसी भी शरीर का वज़न देखकर उस पर दवा इस्तेमाल किया जाता है, यूज़ किया जाता है कि इस शरीर में कितना दवा जाने के बाद फ़ायदा होगा। तो अगर सही डोज मिल जाता है तो बीमारी ठीक हो जाता है और सही डोज अगर नहीं मिलता है तो बीमारी ठीक नहीं होता है। और डोज से अधिक सेवन करने पर कोई भी चीज़ हो हानिकारक भी होता है। जैसे मान लीजिए दोस्तों, पानी पीकर तो हम जीते हैं, लेकिन अधिक पानी में अगर हम चला जाएँ तो डूब भी जाते हैं, क्योंकि अधिक पानी हम पी नहीं सकते हैं, दम घुटने लगता है। तो उसी तरीके से दोस्तों जड़ी बूटी भी अधिक से अधिक सेवन नहीं करना चाहिए, जितना ज़रूरत हो, जितना उसका डोज हो उतना इस्तेमाल करना चाहिए, वो भी एक अच्छे वैद्य के देख रेख में। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। हमारी जानकारी अगर लाभदायक फायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.